हेलो अब्रीवन तो कैसे आप सभी आई होप आप सभी स्टूरेंट ठीक होंगे तो मैं वेक आपका फिर से सौफ करता हूँ आपको ने परिवाग कॉलेज अपडेट में तो देखिए आज हम डिसक्राइब करेंगे फिफ सेमेस्टर की एक्जाम डेट मरलब की जो फिफ सेमे आपको मिलेगी ठीक है तो फिफ सेमेस्टर के एक्जाम की अपडेट में आपको दूँगा उसके रजिस्टेशन कब से स्टार्ट होगा सलेवस और दैन सब्जेक्ट ठीक है उससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सकाइब कर ले और हमारा टेलिग्राम चैनल भी जरू जोइन कर ले लिंक में डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको प्रोवाइड करा दिया है तो देखिए पैदो मैं आपको फिफ सेमेस्टर के एक्जाम डेट की बारे में बता दूँ फिफ सेमेस्टर की जो एक्जाम है वो आपके नवंबर से द गैप रहता है हर सेमेस्टर के बीच में तो फिफ सेमेस्टर के बीच में तो फिफ सेमेस्टर के बीच में जो गैप है वो जो आपके एक्जाम नवंबर से डिसंबर के बीच में कराई जाएंगे एक्जाम डेट यह है ठीक है अब क्या फिफ सेमेस्टर के लिए को एक्जा आपने फर्स्ट और सेकंड डियर में एडिविशन के टाइम पे आपने दी ती चार चालीस रुपे आपके दुवारा पे किये जाएंगे रजिस्टेशन में ठीक है अब मैं ज़रा स्लेवस की बात कर लूँ तो स्लेवस जो रहने वाला है अब लेवल देगे हर सब्जेक्ट का एक लेवल होता है आपके डिसिप्लिन और कोर सब्जेक्ट है उनको आप चेंज नहीं कर सकते बाकी एई सीसी और मिल इनके जो सब्जेक्ट है इनको चेंज करने का आपको आप्सन मिलेगा जब आप अपना एडविशन करवाओगे फिप्ट सैमिस्टर में अब स्लेवस सब्जेक्ट की बात करूं तो आपको चूज करने का मौका दिया जाएगा ठीक है बाकि जो कोर सब्जेक्ट है वो चेंज नहीं होंगे ना डिसिप्लिन वाले बाकि दो सब्जेक्ट आपके चेंज हो सकते हैं आप उनको एडविशन के टाइम पे चेंज करोगे तो फीज तयार रखना चार जार चालीस उर्पे एक्जाम डेट आपको नवंबर से दिसंबर के बीच में एक्जाम कराए जाएंगे राजिस्टेशन आपको कराना होगा बाकि आप आने टाइम पर जाओ भी क्लासिस बगएर आपकी लगेगी वह हमसार आपको अपडेट करेंगे ठ फिट से हमस्टे की जो एक्जाम है वह अपके नवंबर से दिसंबर के बीच में कंड़क्ट कराए जाएंगे वागी वीडियो कैसे लगी जरूर बताना थैंक्यू सो मुझ